जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Adipurush का टीजर जब से रिलीज हुआ है तब से लगातार उसको लेकर इस तरह की बातें सामने आ रही हैं कि भाई मेकर्स को उसके साथ कुछ तो करना पड़ेगा। हालांकि जब टीजर रिलीज हुआ और उसकी आलोचना हुई तब मेकर्स ने ये कहा था कि नहीं, जो भी है ठीक है, जब आप इसको थिएटर में देखेंगे तो आपको एक अलग एक्सपीरियंस मिलेगा और दस तरह की ऐसी ऐसी बातें हुई थी। लेकिन मोटी-मोटी बात यही थी कि भाई लोग खुश नहीं थे। और ऑब्वियस सी बात है, अगर आप ज़्यादा स्ट्रिंजेंट होकर सोचोगे कि नहीं हमने जो बनाया हम तो वही दिखाएंगे लोगों को, तो लोग इंटरेस्ट लेंगे नहीं, लोग आपका मतलब मूवी देखेंगे ही नहीं। और ऐसा ही दिखने को भी लग रहा था कि भाई बॉयकॉट की जो पूरी मुहिम चली उसमें कई सारी मूवीज़ फ्लॉप हो गई। ऐसे में इसके बाद मेकर्स ने फैसला लिया कि भाई इस मूवी को पोस्टपोन किया जाए। जहां इसको जनवरी 2023 में रिलीज़ किया जाना था, तो अब खबर आई कि इसको जून में रिलीज़ किया जाएगा। अब इतना जो टाइम मेकर्स ने लिया है वो उसमें इस मूवी के वीएफएक्स के ऊपर काम करने वाले हैं और सुनने में ये भी आया था कि रावण के किरदार के ऊपर भी दोबारा काम किया जाएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा परेशानी लोगों को रावण के लुक से हो रही थी। लोगों का कहना था कि रावण का जो लुक है वो पूरी तरह से अलाउद्दीन खिलजी की तरह दिख रहा है। अब ऐसे में रावण की दाढ़ी काटने की बात की जा रही है, तो जरा देख लेते हैं क्या कुछ बातें निकलकर सामने आ रही है सोशल मीडिया पर Adipurush के डेवलपमेंट को लेकर। प्रभास की बिग बजट फिल्म Adipurush की लगातार चर्चा चल रही है, लेकिन लोग फिल्म की तारीफ करने से ज़्यादा इसकी बुराई कर रहे हैं। 2 अक्टूबर को इस फिल्म का टीजर भव्य तरीके से अयोध्या में लॉन्च किया गया था, लेकिन इस टीजर में कलाकारों के लुक ने हर किसी को हैरान कर दिया था। साथ ही फिल्म के वीएफएक्स से भी फैंस खुश नहीं थे, जिसके बाद से ही फिल्म में बदलाव की खबरें सामने आ रही थी। और अब Adipurush से जुड़ा एक बड़ा अपडेट सामने आया है, जिसमें कहा जा रहा है कि अब रावण के लुक में भी बड़ा बदलाव किया जाएगा। दरअसल Adipurush रामायण पर आधारित है, जिसमें रावण का किरदार सैफ अली खान निभा रहे हैं। फिल्म के टीजर में सैफ अली खान का लुक देखकर हर कोई हैरान रह गया था। रावण के लुक में सैफ अली खान की लंबी लंबी दाढ़ी थी, जिस वजह से लोग सोशल मीडिया पर उसका मेकर्स का जमकर फटकार लगा रहे थे। यहाँ तक कि कई लोगों ने सैफ अली खान को रावण नहीं बल्कि राक्षस तक कह दिया था। जिसके बाद अब सैफ अली खान के लुक में बदलाव करने का फैसला लिया गया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक मेकर्स ने सैफ अली खान के लुक से दाढ़ी को निकालने का फैसला किया है। एक मीडिया रिपोर्ट सामने आई है जिसमें दावा किया जा रहा है कि मेकर्स ने लोगों के गुस्से को देखते हुए सैफ अली खान का लुक बदलने का फैसला किया है, लेकिन इसके लिए सैफ अली खान के सीन्स की शूटिंग फिर से नहीं होगी। बताया जा रहा है कि मेकर्स ने एक स्केच तैयार कर लिया है और तकनीक के जरिए रावण की दाढ़ी पूरी तरह से निकाल दी जाएगी। बता दें कि Adipurush का निर्देशन ओम राउत ने किया है और इस फिल्म में राम की भूमिका में प्रभास, सीता माता की भूमिका में कृति सेनन और लक्ष्मण की भूमिका में सनी सिंह नजर आएंगे। ये फिल्म अगले साल 12 जनवरी को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली, लेकिन मेकर्स ने फिल्म के रिलीज को डेट को आगे बढ़ा दिया और अब ये फिल्म जून 2023 में रिलीज होगी, जिससे मेकर्स को फिल्म पर और ज़्यादा काम करने का मौका भी मिल जाएगा और इसके साथ ही और भी ज़्यादा चीज़ें इसको लेकर सीधे-सीधे तौर पर ये लोग क्लियर कर पाएंगे। अब देखिए, यहाँ पर ये भले ही सीन्स को रीशूट नहीं करेंगे और एडिटिंग के ज़रिए सभी चीज़ों को ठीक कर देंगे, लेकिन कहीं ना कहीं जो बात ओरिजिनल चीज़ में होती है वो चीज़ आप एडिटिंग के ज़रिए नहीं ला सकते। अब प्रभास की मूवी जिस स्केल के ऊपर बनी है उसमें सब लोग सभी चीज़ों के अच्छे होने की ही उम्मीद करेंगे।
प्रभास की इज्जत भी इस मूवी के साथ दांव पर लगी भाई। बाहुबली के बाद उनकी साहो फेल हुई, राधेश्याम फेल हुई और अब adipurush. adipurush के ऊपर काफ़ी कुछ चीज़ों का दारोमदार लगा हुआ है, क्योंकि प्रभास की जो इमेज है वो लगातार नीचे की तरफ जा रही है। ऐसे में अगर adipurush भी फ्लॉप होती है तो आने वाले समय में मार्केट में उनके लिए एक अच्छा वर्ड ऑफ माउथ तो नहीं बन पाएगा। आप लोगों का क्या कहना है, क्या सैफ अली खान का जो लुक बदला जा रहा है उसको पब्लिक एक्सेप्ट करेगी और क्या ये करना सही रहेगा? कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।